नमस्कार, दिन भर की बड़ी खबरों में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ मानसी। आज इस बुलेटिन में बात होगी कांग्रेस के आगे कमजोर पड़ी BJP की, केजरीवाल की मोदी सरकार पर करारे वार की। बात करेंगे केंद्रीय एजेंसियों के कार्रवाई पर भड़के पूर्व मुख्य चुनाव आयुक्तों की, इंडिया रैली के बड़े प्लान की, जानेंगे ज्ञानवापी पर Supreme Court के फैसले की और बुलेटिन के आखिरी में देखेंगे जाने माने कार्टूनिस्ट इरफान की किस खबर पर पड़ी तिरछी नजर। इसके अलावा और भी कई बड़ी खबरों से आपको करवाएंगे रूबरू, लेकिन तमाम बड़ी खबरों से पहले एक नजर सुर्खियों पर। पंजाब में कांग्रेस की पार्टी के साथ आए आपके पूर्व सांसद डॉक्टर धर्मवीर गांधी। गांधी ने अपनी नवा पंजाब पार्टी का भी कांग्रेस में किया विलय। भोजनशाला परिसर में नहीं होगी खुदाई, Supreme Court ने मुस्लिम पक्ष की अपील पर कहा उसकी अनुमति के बिना सर्वे की रिपोर्ट के आधार पर कोई कार्रवाई ना की जाए। एमके स्टालिन ने मोदी सरकार पर बोला हमला, कहा जब तमिलनाडु 1 रुपए टैक्स देता है तो राज्य को 29 पैसा ही क्यों लौटाती है केंद्र सरकार। और तेजी के साथ बंद हुआ शेयर बाजार, सेंसेक्स 363 अंकों की तेजी के साथ 74,015 अंक पर हुआ बंद। निफ्टी 135 अंकों की तेजी के साथ 22,462 अंक पर हुआ बंद। ये तो थी सुर्खियां। अब बात आज की सबसे बड़ी खबर की। लोकसभा चुनावों के समय विपक्षी नेताओं पर केंद्रीय जांच एजेंसियों की कार्रवाई तेज हो गई है। IT की तरफ से कांग्रेस को एक के बाद एक नोटिस भेजे गए, अकाउंट फ्रीज किए गए। इसे लेकर कांग्रेस Supreme Court पहुंच गया और कांग्रेस के कोर्ट पहुंचते ही पासा पूरी तरह से पलट गया। कांग्रेस को आंख दिखाने वाली केंद्रीय एजेंसियों की बोली एकदम से बदल गई। लोकसभा चुनाव चल रहे हैं और देश के सबसे बड़े विपक्षी दल कांग्रेस के बैंक अकाउंट फ्रीज कर दिए गए हैं। कांग्रेस ने इसके खिलाफ आवाज उठाई, इसका कड़ा विरोध किया और इसके बाद Supreme Court का दरवाजा खटखटाया। सोमवार को जस्टिस बीवी नागरत्ना और जस्टिस ऑगस्टिन जॉर्ज मसीह की बेंच ने मामले में सुनवाई की और सुनवाई के बाद कांग्रेस के लिए बड़ी राहत मिलती हुई नजर आ रही है। आयकर विभाग ने कोर्ट में हलफनामा दायर किया। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की तरफ से सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने कहा कि लोकसभा चुनावों के मद्देनजर विभाग कांग्रेस के खिलाफ कोई एक्शन नहीं लेगा। इसके साथ ही आयकर विभाग ने Supreme Court से मामले को जून तक के लिए स्थगित करने की मांग की है, जिसके बाद कोर्ट ने 24 जुलाई को अगली सुनवाई करने के आदेश दिए हैं। आपको बता दें कि 29 मार्च को आयकर विभाग ने कांग्रेस को पहला नोटिस जारी किया, जिसमें करीब 1823 करोड़ रुपए की डिमांड की गई। ये डिमांड नोटिस 2017 और 18 से 2020 और 21 के लिए है, जिसमें जुर्माने के साथ ब्याज भी शामिल है।
इसके बाद पिछले हफ्ते ही कांग्रेस को इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने नया नोटिस दिया था, जिसमें 2014 से 2017 के लिए 1745 करोड़ रुपए के टैक्स की डिमांड की गई। लोकसभा चुनाव के दौरान कांग्रेस के बैंक खातों पर IT के एक्शन का विरोध करते हुए कांग्रेस सांसद ने रविवार को इंडिया गठबंधन की महारैली में कहा था कि मोदी सरकार संविधान को खत्म करना चाहती है। तो वहीं वरिष्ठ कांग्रेस नेता विवेक तन्खा ने कहा कि विपक्षी दलों के बिना कोई भी लोकतंत्र संभव नहीं है। कांग्रेस के खिलाफ अब IT विभाग की तरफ से चुनावों तक कोई कार्रवाई नहीं होगी, लेकिन ईडी की कार्रवाई पर फिलहाल रोक नहीं है। दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल की आज ईडी की रिमांड समाप्त हुई, जिसके बाद अब उन्हें न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया। तो कब तक जेल में रहेंगे अरविंद केजरीवाल, देखिए इस रिपोर्ट में। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी ने दिल्ली की सियासत में हड़कंप मचा दिया। 21 मार्च की रात को ईडी ने उन्हें गिरफ्तार किया और 1 अप्रैल तक वो ईडी की रिमांड में थे और सोमवार को रिमांड खत्म होने के बाद ईडी ने केजरीवाल को दिल्ली के राउज एवेन्यू कोर्ट में पेश किया। कोर्ट ले जाते वक्त केजरीवाल ने मीडिया से बात भी की। इस दौरान उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर हमला करते हुए कहा कि प्रधानमंत्री जो कर रहे हैं वह देश के लिए अच्छा नहीं है। मामले में सुनवाई के दौरान ईडी ने केजरीवाल की न्यायिक हिरासत की मांग करते हुए कहा था कि केजरीवाल जांच में सहयोग नहीं कर रहे हैं और लगातार गोलमाल जवाब दे रहे हैं। ईडी ने पहली बार राउज एवेन्यू कोर्ट में कहा कि अरविंद केजरीवाल ने पूछताछ के दौरान आतिशी का नाम लिया। ईडी ने जब विजय नायर के बारे में सवाल किया तो केजरीवाल ने कहा कि नायर मुझे नहीं, आतिशी और सौरभ भारद्वाज को रिपोर्ट करता था। एएसजी राजू ने कहा कि केजरीवाल अपने फोन का पासवर्ड नहीं शेयर कर रहे हैं, हम बाद में इनकी ईडी कस्टडी की मांग करेंगे, ये हमारा अधिकार है। इसके बाद कोर्ट ने अपना फैसला सुनाते हुए केजरीवाल को 15 दिन के लिए न्यायिक हिरासत में भेज दिया। कोर्ट के फैसले के बाद तिहाड़ जेल में उन्हें ले जाया गया। बताया जा रहा है कि केजरीवाल को तिहाड़ जेल के नंबर 2 में रखा जाएगा। केजरीवाल के वकील रमेश गुप्ता ने कोर्ट से कहा कि अरविंद केजरीवाल को जेल में 3 किताबें दी जाएं, गीता, रामायण और नीरजा चौधरी की book how prime minister decide. इसके लिए मीडिया से बात करते हुए सुनीता केजरीवाल ने भी कोर्ट के फैसले का विरोध किया था। उन्होंने लोकसभा चुनाव के दौरान मुख्यमंत्री की गिरफ्तारी को साजिश बताते हुए देश की जनता इस तानाशाही का जवाब देगी, ये कहा था। कांग्रेस, आप और विपक्ष के दूसरे नेताओं के खिलाफ ईडी, IT और सीबीआई की कार्रवाई से सवाल उठने लगे हैं। आखिर सिर्फ विपक्ष के नेताओं पर ही कार्रवाई क्यों हो रही है? और अब इसे लेकर 3 पूर्व मुख्य चुनाव आयुक्तों ने चुनाव आयोग से बड़ी मांग कर दी है। तो क्या कहा है पूर्व सीईसी ने, देखिए रिपोर्ट।
लोकसभा चुनावों के दौरान कांग्रेस का खाता फ्रीज कर दिया गया। आयकर विभाग ने कार्रवाई के नाम पर कांग्रेस को 3,500 करोड़ से ज्यादा का नोटिस भेज दिया। कांग्रेस नेताओं को ईडी के समन अलग से आ रहे हैं, तो दूसरे विपक्षी दल भी ईडी, IT और सीबीआई जांच का सामना कर रहे हैं। इसी साल सबसे पहले झारखंड के सीएम हेमंत सोरेन को गिरफ्तार किया गया, जिन्हें गिरफ्तारी के साथ अपना इस्तीफा देना पड़ा। फिर बीआरएस की नेता के कविता को गिरफ्तार किया गया।
10 दिन पहले दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल को गिरफ्तार किया गया, यानी अब वो चुनाव प्रचार नहीं कर पाएंगे। एक तरफ BJP चुनावों में धुआंधार प्रचार कर रही है, वहीं विपक्षी दल के नेताओं को प्रचार से दूर रखने की कोशिश चल रही है। विपक्ष के नेताओं पर हो रही इस कार्रवाई को पूर्व मुख्य चुनाव आयुक्त SY Qureshi के साथ दो और पूर्व सीईसी ने पूरी तरह से गलत बताया है। पूर्व सीईसी ने कहा कि चुनावों के समय जब ईडी नेताओं को पूछताछ के लिए बुलाती है तो जाहिर है कि वो चुनाव प्रचार में शामिल नहीं हो सकेंगे, प्रचार में बराबरी के मौके प्रभावित होंगे। पूर्व सीईसी ने कहा कि आयोग राष्ट्रीय सुरक्षा के मामलों में आड़े नहीं आ सकता, लेकिन अगर ऐसा कोई मामला नहीं है तो क्या IT विभाग और ईडी 2 महीने तक इंतजार नहीं कर सकते? इस तरह की कार्रवाइयों को स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनावों में हस्तक्षेप के रूप में देखा जा सकता है और चुनाव आयोग को कम से कम एजेंसियों से मिलकर ये पता लगाना चाहिए कि इस तरह की कार्रवाइयों को चुनाव के समय क्यों नहीं रोका जा सकता। ये चुनाव में समान अवसर को प्रभावित कर रहा है। इससे पहले चुनावों के दौरान कभी इस तरह की स्थितियां नहीं बनी। मोदी राज में ईडी ने राजनीतिक दलों से जुड़े 121 लोगों पर कार्रवाई की, जिसमें 115 विपक्षी दल के नेता थे, यानी 95%। इसके उलट मनमोहन सिंह के कार्यकाल में 10 साल में 26 नेताओं पर ईडी की कार्रवाई हुई, जिसमें 14 विपक्ष के नेता थे, यानी आधे। ऐसे में पूर्व चुनाव आयुक्त ने चुनाव आयोग से मांग की है कि वो इस मामले में हस्तक्षेप करें, क्योंकि चुनावों के समय उसे इसके अधिकार मिले हैं और निष्पक्ष चुनाव के लिए ये जरूरी भी है।
चुनाव में सभी को बराबरी का मौका मिलना चाहिए, फिलहाल ऐसा दिखाई नहीं दे रहा है। एक पार्टी जमकर प्रचार कर रही है तो दूसरी को प्रचार से रोकने की कोशिश चल रही है। लेकिन विपक्षी दलों के गठबंधन इंडिया ने केंद्रीय जांच एजेंसियों के दबाव के बावजूद जबरदस्त प्लान तैयार किया है। तो क्या है इंडिया का प्लान, देखिए इस रिपोर्ट में।
दिल्ली के रामलीला मैदान में इंडिया गठबंधन की महारैली की सफलता की गूंज पूरे देश में सुनाई दे रही है। पश्चिम बंगाल में भले ही टीएमसी ने अकेले चुनाव लड़ने का ऐलान किया हो, लेकिन इंडिया की रैली में वो भी पहुंची, जिससे साफ हो गया है कि मोदी सरकार के खिलाफ इस बार विपक्ष पूरी तरह से एकजुट है। गठबंधन के नेताओं के सुर भी आपस में मिलते दिखाई दिए। सभी ने एक दूसरे की मांग का पूरा समर्थन किया और अब चुनावों के दौरान इस तरह की और भी रैलियां करने का प्लान तैयार किया जा रहा है। लोकसभा चुनावों के ऐलान के बाद इंडिया गठबंधन की 2 रैलियां हुई हैं। पहली रैली मुंबई में हुई थी और दूसरी दिल्ली में। दिल्ली में हुई लोकतंत्र बचाओ रैली से गठबंधन ने मतदाताओं के साथ सरकार को भी साफ संदेश दिया है। सरकार आयकर विभाग और दूसरी जांच एजेंसियों का दुरुपयोग कर इंडिया पर जितना दबाव बनाएगी, गठबंधन उतना मजबूत होकर उभरेंगे। इंडिया ने साफ कर दिया है कि मोदी सरकार के खिलाफ लड़ाई में सभी एक साथ हैं। दावा किया जा रहा है कि अप्रैल और मई में इंडिया गठबंधन अब इस तरह की एक दर्जन रैलियां करने का प्लान कर रहा है।
देश के सभी बड़े राज्यों में एक रैली करने की तैयारी है और इसकी शुरुआत पहले चरण से ही हो जाएगी। इंडिया गठबंधन की रैलियों के असर के चलते BJP बैकफुट पर दिखाई दे रही है।
देश भर में अब इंडिया गठबंधन की और भी रैलियां होंगी। इंडिया की रैलियों से जहां BJP परेशानी में दिखाई दे रही है, तो वहीं दूसरी तरफ उसके उम्मीदवार भी परेशानी में दिखाई दे रहे हैं। झारखंड में BJP उम्मीदवार के खिलाफ चुनावों के बीच एफआईआर दर्ज की गई। मामला भ्रष्टाचार का है। ऐसे में सवाल उठ रहे हैं कि क्या ईडी भी कार्रवाई करेगी।
झारखंड के गोड्डा से BJP सांसद निशिकांत दुबे को लेकर BJP मुश्किल में फंस गई है। निशिकांत दुबे के खिलाफ झारखंड के देवघर में धोखाधड़ी के जरिए एक निजी मेडिकल कॉलेज और अस्पताल हड़पने के आरोप में एफआईआर दर्ज की गई है, जिसके बाद मामले में सियासत गर्मा गई है। निशिकांत दुबे गोड्डा सीट से इस बार भी लोकसभा चुनाव के लिए BJP के उम्मीदवार चुने गए हैं, लेकिन मामले में बढ़ते विवाद को देखकर निशिकांत दुबे ने कहा कि अगर आरोप सही साबित हुए तो वह राजनीति छोड़ देंगे। दरअसल शिवदत्त शर्मा नामक व्यक्ति ने BJP सांसद और उनकी पत्नी के खिलाफ एफआईआर दर्ज कराई है। उनका आरोप है कि दुबे और उनकी पत्नी ने बाबा वैद्यनाथ मेडिकल ट्रस्ट के माध्यम से उनका अस्पताल हड़प लिया है। शिवदत्त शर्मा ने एफआईआर में कहा कि निशिकांत दुबे ने मेडिकल कॉलेज और अस्पताल के लिए 93 करोड़ रुपए का लोन लिया था, लेकिन मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया ने संस्थान को मान्यता नहीं दी, जिसके कारण उनकी लोन राशि को बैंक ने एनपीए घोषित कर दिया है। और मामले में बढ़ते विवाद को देखते हुए BJP सांसद ने आरोप साबित होने पर राजनीति छोड़ने का ऐलान कर दिया है। देश में एक तरफ लोकसभा चुनाव को लेकर सरगर्मियां तेज हैं, तो दूसरी तरफ BJP उम्मीदवारों को लेकर एक के बाद एक नए विवाद सामने आ रहे हैं, जिसके बाद BJP मुश्किल में दिखाई दे रही है।
पूरा का पूरा कॉलेज हड़पने का आरोप BJP सांसद निशिकांत पर लगा है और इससे वो मुश्किलों में दिखाई दे रही है। देखते हैं जांच के बाद क्या फैसला होता है। तो दूसरी तरफ Supreme Court ने भी आज बड़ा फैसला सुनाया है। ज्ञानवापी मस्जिद को लेकर कोर्ट में सुनवाई हुई थी, तो क्या फैसला दिया है कोर्ट ने, देखिए इस रिपोर्ट में।
ज्ञानवापी मस्जिद के मामले में Supreme Court ने यथास्थिति बनाए रखने के आदेश दिए हैं। सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ ने कहा कि ज्ञानवापी में नमाज और पूजा किसी पर रोक नहीं होगी। वहीं Supreme Court ने ज्ञानवापी मस्जिद के तहखाने में हिंदुओं को पूजा पाठ की अनुमति देने के खिलाफ मस्जिद प्रबंधन की याचिका पर काशी विश्वनाथ मंदिर के ट्रस्टियों को नोटिस जारी किया है। कोर्ट ने काशी विश्वनाथ मंदिर के ट्रस्टियों और अन्य से 30 अप्रैल तक जवाब मांगा है। कोर्ट में मुस्लिम पक्ष की तरफ से दलील दी गई कि हिंदू पक्ष ने जगह पर कब्जा कर लिया है। अंतरिम आदेश से प्रभावी रूप से 1993 यानी 30 साल पहले की यथास्थिति बहाल हो गई है। राज्य सरकार जो मामले में पक्षकार भी नहीं है, रात के अंधेरे में आदेश लागू करती है। आदेश की रात पूजा की जाती है, जिसमें मुस्लिम पक्ष को रहने से रोका गया। यह ट्रायल कोर्ट और फिर एचसी द्वारा पारित एक असाधारण मामला है। अब मुस्लिम पक्ष को मस्जिद से बेदखल करने की कोशिश हो रही है।
कोर्ट को इस पर संज्ञान लेना चाहिए। दरअसल इलाहाबाद हाईकोर्ट ने 26 फरवरी को अंजुमन इंतजामिया मस्जिद समिति की याचिका खारिज करते हुए व्यास तहखाने में हिंदू पक्ष की पूजा को जारी रखने का आदेश दिया था। वाराणसी जिला अदालत ने भी इस मामले में हिंदुओं के पक्ष में फैसला सुनाया था, जिसके खिलाफ मुस्लिम पक्ष इलाहाबाद हाईकोर्ट पहुंचा था। मुस्लिम पक्ष का कहना है कि पूजा स्थल अधिनियम 1991 में इलाहाबाद हाईकोर्ट का हस्तक्षेप ठीक नहीं है।
पूजा भी होगी और नमाज भी पढ़ी जाएगी। फिलहाल कोर्ट ने यथास्थिति का आदेश दिया है, किसी तरह के टकराव से बचने की सलाह दी है, जबकि BJP के अंदर जरूर टकराव दिखाई दे रहा है। पार्टी के एक और उम्मीदवार ने टिकट लौटाने की धमकी दे दी है। तो क्या है मामला, देखिए ये रिपोर्ट। यूपी में सातों चरणों में लोकसभा चुनावों के लिए मतदान होना है और पहले चरण का मतदान 19 अप्रैल को होगा। लेकिन यूपी में इस बार BJP के लिए लोकसभा चुनाव जीत पाना मुश्किल होता दिख रहा है। टिकट वितरण को लेकर पार्टी के अंदर बगावत के हालात दिखाई दे रहे हैं। BJP ने पैच। दरअसल BJP ने बरेली से 8 बार से सांसद रहे संतोष गंगवार का टिकट काटकर छत्रपाल गंगवार को यहां से उम्मीदवार घोषित किया, जिसके बाद से ही लगातार BJP के खिलाफ विरोध के सुर सुनाई देने लगे थे। तो वहीं अब ये नाराजगी सोशल मीडिया पर भी नजर आने लगी है। पार्टी और संगठन से जुड़े कुछ लोग ही सोशल मीडिया पर पोस्ट डालकर उन पर निशाना साध रहे हैं। आलम यह है कि पार्टी प्रत्याशी छत्रपाल गंगवाल एक पूर्व विधायक के यहाँ होली मिलने गए थे, जिसके बाद पूर्व विधायक और उनके बेटे ने छत्रपाल गंगवार के साथ होली मिलन का फोटो सोशल मीडिया पर शेयर किया। साथ ही रामायण का दोहा लिखकर यह भी बता दिया कि जो जैसा करता है वह वैसा ही भरता है। जिसके बाद से सोशल मीडिया पर पोस्ट के जरिए अब भाजपा प्रत्याशी छत्रपाल का हवाला देते हुए तरह तरह की बातें उठाई जा रही हैं। इसमें संगठन में गुटबाजी, प्रचार में समर्थन नहीं मिलने तक के कई ट्वीट किए जा चुके हैं। वहीं सोशल मीडिया पर बाकायदा तैयार किए गए एक अन्य पोस्ट डाली जा रही है, जिसमें संतोष गंगवार की उपलब्धियां और उनकी विशेषताएं गिनाई जा रही हैं। ये पोस्ट कई भाजपा के नेताओं और सांसद के करीबियों ने शेयर की है। पोस्ट डालने वालों की ओर से साफ इशारा है कि वह चुनाव में पार्टी प्रत्याशी छत्रपाल गंगवार को नुकसान पहुंचा सकते हैं। वहीं होली मिलन समारोह में सपा प्रत्याशी प्रवीण सिंह एरन और संतोष गंगवार की हाथ मिलाते हुए फोटो भी जमकर वायरल हो रही है, जिसके बाद से अब ये साफ हो गया है कि इस समय बरेली में कुछ भी ठीक नहीं चल रहा है। और अब खबर ये भी निकलकर सामने आ रही है कि अब छत्रपाल गंगवार भी चुनाव लड़ने से इनकार कर सकते हैं। ऐसे में BJP के लिए पीलीभीत की सीट के बाद अब बरेली की सीट जीत पाना भी मुश्किल होने वाला है। और बुलेटिन के आखिरी में देखते हैं जाने माने कार्टूनिस्ट इरफान की किस खबर पर पड़ी तिरछी नजर।
दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल आज तिहाड़ जेल भेज दिए गए हैं। हालांकि आज उनकी रिहाई की काफ़ी उम्मीदें की जा रही थीं। इसके पहले वो अपना काम ईडी ऑफिस से बतौर मुख्यमंत्री कर भी रहे थे। अब देखना यह है कि दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल का दफ्तर अपने उनके सचिवालय में कब वापस लौटेगा।
बहुत बहुत शुक्रिया इरफान जी। तो आज इस बुलेटिन में इतना ही। आप देखते रहिए db live. नमस्कार।